Welcome back to Abhyuday classes UP. आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं आदर्शवाद के बारे में। आदर्शवाद क्या होता है, इसे हम विचारवाद या प्रत्ययवाद के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार से जाकर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा एंड वीडियो पसंद आएगी तो लाइक एंड शेयर भी अवश्य कर देंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। आदर्शवाद विचारों और आदर्शों को वस्तु की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण मानता है। यह प्रकृति की अपेक्षा मनुष्य व उसके व्यक्तित्व के विकास और आध्यात्मिक मूल्यों को जीवन का उद्देश्य मानता है। ठीक है, आदर्शवाद आध्यात्मिक व मानसिक सत्ता को ही परम सत्ता मानता है। इसके अनुसार आध्यात्मिक जगत ही सत्य है और भौतिक जगत क्या है, नाशवान व असत्य है। आदर्शवाद के अनुसार आध्यात्मिक जो जगत है वही सत्य है और जो हमारा भौतिक जगत है वो नाशवान व असत्य है। और ये वस्तु की अपेक्षा जो वस्तु होते हैं उनकी अपेक्षा ये विचारों और आदर्श जो होते हैं उसको महत्वपूर्ण मानता है, न कि वस्तु को। यह प्रकृति की अपेक्षा मनुष्य और उसके व्यक्तित्व का जो विकास होता है, आध्यात्मिक मूल्य होते हैं, उसी को जीवन का आदर्श मानता है। ठीक है, आदर्शवाद मानता है कि मनुष्य अन्य प्राणियों की तुलना में अधिक श्रेष्ठ और बुद्धिमान है। ठीक है, आगे देखते हैं आदर्शवाद का अर्थ और परिभाषा। आदर्शवाद का जन्म विचारवादी सिद्धांत से हुआ है। आदर्शवाद को अंग्रेजी भाषा में आइडियलिज्म कहते हैं, जो दो शब्दों से मिलकर बना है, आइडिया तथा इज्म। Idealism दो शब्दों से मिलकर बना, आइडिया और इज्म से। आइडिया शब्द का अर्थ होता है विचार और इज्म का अर्थ होता है वाद, यानी कि इसे हम विचारवाद के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार आइडिया इज्म का अर्थ है विचारवाद। ठीक है, यानी कि इसे आप ध्यान में रखेंगे। आदर्शवाद को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, आइडियलिज्म कहते हैं, जो दो शब्दों से मिलकर बना, आइडिया और इज्म। ठीक है, जहाँ आइडिया का अर्थ क्या है, विचार, और इज्म का अर्थ होता है वाद, यानी कि इन दोनों का अर्थ मिला के क्या हुआ, विचारवाद। इसे आप ध्यान में रखेंगे। अब आगे देखते हैं, आइडिया शब्द में उच्चारण की सुविधा के लिए एल अक्षर जोड़ देने से आइडियलिज्म शब्द बन गया है, जिसका अर्थ है आदर्शवाद। इस प्रकार विचारवाद यानी कि आइडियलिज्म ने आदर्शवाद आइडियलिज्म का रूप लिया है। ठीक है, विचारवाद को आदर्शवाद इसलिए कहा गया है क्योंकि विचारवाद में विचारों को महत्व देते हुए आदर्शों की व्याख्या व खोज करके उनकी स्थापना को अत्यधिक महत्व दिया गया है। आदर्शवाद वस्तु की अपेक्षा विचारों, भावों और आदर्शों को श्रेष्ठ मानता है। इसलिए यह कहा जाता है कि विचारवाद अपने परिणामों में आदर्शवाद का ही एक रूप है। यही कारण है कि विचारवाद शब्द आदर्शवाद में परिवर्तित हो गया। यह पहले विचारवाद जो शब्द था वो फिर आदर्शवाद में एल अक्षर जोड़ देने से आदर्शवाद हमारा बन गया आइडियाज में।
तो क्या हो गया? विचारवाद आदर्शवाद में परिवर्तित हो गया। आदर्शवाद को प्रत्ययवाद भी कहा जाता है। जैसा कि भी मैंने जस्ट आगे बताया था, आदर्शवाद को विचारवाद और इनके दो अन्य नाम है विचारवाद और प्रत्ययवाद। इसको आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि एग्जाम में ये नाम चेंज करके पूछे जाते हैं। कहा जाता है क्योंकि प्रत्यय और विचार समानार्थक शब्द हैं। प्रत्ययवाद शब्द से विचारवाद या आदर्शवाद का अर्थ प्रस्फुटित होता है। आदर्शवाद Idealism में आदर्श को सर्वाधिक महत्व दिया जाता है। ओके, इतना क्लियर है? आगे देखते हैं। एडम्स अपनी पुस्तक the evolution of educational theory में लिखते हैं कि आदर्शवाद दर्शन शास्त्र के संपूर्ण इतिहास में किसी न किसी रूप में व्याप्त है। ये एडम्स महोदय का ये बुक का नाम भी आप याद रखेंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, बुक के नाम और लेखक के नाम। आदर्शवादी विचारधारा के प्रमुख समर्थक कौन-कौन थे? आदर्शवाद के प्रमुख प्रवर्तक थे सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, Descartes, Spinoza, Leibniz, Berkeley, Kant, Fichte, Hegel, Schelling, Schopenhauer आदि। ये कौन थे? ये आदर्शवाद के प्रमुख प्रवर्तक थे। अब हम देखते हैं आदर्शवाद की परिभाषा। कुछ परिभाषाएं, इंपॉर्टेंट परिभाषाओं पर चर्चा करेंगे। आदर्शवाद के अर्थ को समझने के बाद अब हम आदर्शवाद की परिभाषाओं पर चर्चा करेंगे। आदर्शवाद की विभिन्न विद्वानों ने विभिन्न परिभाषाएं दी हैं जो निम्न प्रकार से हैं। देखते हैं सबसे पहला परिभाषा जेम्स एस रॉस के अनुसार। इन्होंने कहा है आदर्शवाद के अनेक रूप हैं, किंतु सबका सार यह है कि मन या आत्मा ही इस जगत का पदार्थ है और मानसिक स्वरूप वास्तविक सत्य है। ये किसने कहा? ये रॉस महोदय ने कहा है। ब्रू बेकर के अनुसार इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा है आदर्शवादियों का मानना है कि इस जगत को समझने के लिए मन केंद्रीय बिंदु है। ठीक है, मन क्या है? केंद्रीय बिंदु है। इस जगत को समझने के लिए मन की क्रियाशीलता से बढ़कर उनके लिए अन्य कोई वास्तविकता नहीं है। ठीक है, डी एम दत्ता ने कहा है आदर्शवाद वह सिद्धांत है जो अंतिम सत्ता को आध्यात्मिक मानता है। ठीक है, यानी कि आदर्शवाद वह सिद्धांत है जो अंतिम सत्ता किसको मानता है? आध्यात्मिकता को, आध्यात्मिक जगत को ही मानता है। हरमन एच हॉर्न ने कहा है आदर्शवादी शिक्षा दर्शन मानव को वह स्वरूप प्रदान करता है जिससे वह अपने को मानसिक विश्व से अविभाज्य समझने लगे। ओके, और हेंडरसन के अनुसार परिभाषा दी गई है कि आदर्शवाद मनुष्य के आध्यात्मिक पक्ष पर जोर देता है, क्योंकि आदर्शवादियों के लिए आध्यात्मिक मूल्य जीवन के तथा मनुष्य के सर्वाधिक महत्वपूर्ण पहलू हैं। एक तत्वज्ञानी आदर्शवादी का विश्वास है कि मनुष्य का सीमित मन असीमित मन से पैदा होता है। व्यक्ति व जगत दोनों बुद्धि की अभिव्यक्ति हैं और भौतिक जगत की व्याख्या मन यानी कि मानसिक जगत से ही की जा सकती है। ये किसने कहा? ये हेंडरसन महोदय के अनुसार दी गई परिभाषा, इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। अब देखते हैं शिक्षा शब्दकोश के अनुसार। शिक्षा शब्दकोश के अनुसार है आदर्शवाद व्यापक रूप में व्याख्या के विशिष्ट सिद्धांत के रूप में मन या आध्यात्मिकता को जोर देने के लिए विचारों की कोई व्यवस्था या व्यवहारिक विचार है।
ये किसके अनुसार? ये शिक्षा शब्दकोश के अनुसार है। इस प्रकार हम देखते हैं कि जेम्स एस रॉस ने आदर्शवाद के आध्यात्मिक और मानसिक स्वरूप पर ज़्यादा जोर दिया है और हरमन एच हॉर्न ने आदर्शवाद का केंद्र प्रकृतिवाद और मानववाद को माना है। ओके, इसी प्रकार हेंडरसन ने क्या कहा? हेंडरसन के अनुसार आदर्शवाद मानव के आध्यात्मिक पक्ष पर जोर देता है। इन सभी विचारों के आधार पर हम कह सकते हैं कि आदर्शवाद जीवन के आध्यात्मिक पक्ष पर अत्यधिक जोर देता है और उन विचारधाराओं को नकारता है जिसका केंद्र प्रकृति, मानव अथवा विज्ञान है। आदर्शवाद आध्यात्मिकता पर जोर देता है, न कि प्रकृति, प्रकृतिवाद का ये विरोधी है। ठीक है, जिसका केंद्र प्रकृति, मानव अथवा विज्ञान है, उन विचारधाराओं को ये क्या करता है? नकारता है। इस प्रकार आदर्शवाद को अब हम निम्न प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं, जैसे कि आदर्शवाद पाश्चात्य दर्शन की वह प्राचीन विचारधारा है जो यह मानती है कि हमारा ब्रह्मांड ईश्वर द्वारा निर्मित है और इसका मानना है कि आध्यात्मिक जगत इस भौतिक जगत की अपेक्षा श्रेष्ठ है। ठीक है, आदर्शवाद पाश्चात्य दर्शन की ऐसी प्राचीन विचारधारा है जिसका मानना यही है कि ब्रह्मांड ईश्वर द्वारा निर्मित किया गया है। ठीक है, और जो है मानव इसका श्रेष्ठ और बुद्धिमानी बुद्धिजीवी प्राणी है, बुद्धिमान प्राणी है और इसका मानना है कि आध्यात्मिक जगत इस भौतिक जगत की अपेक्षा अत्यधिक श्रेष्ठ है, न कि भौतिक जगत। ये भौतिक जगत को नहीं मानता, आध्यात्मिक जगत को ही सर्वश्रेष्ठ मानता है। ठीक है, यह मानती है कि ईश्वर अंतिम सत्य है और वह आत्मा ईश्वर का अंश है। यह ईश्वर को ही अंतिम सत्य मानता है और आत्मा ईश्वर का अंश है मानता है और यह प्रतिपादित करती है कि मानव जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है, आत्मा परमात्मा के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान प्राप्त करना, जो शाश्वत मूल्यों व नैतिक नियमों के पालन द्वारा ही क्या किया जा सकता है, प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, इस प्रकार आदर्शवाद की इन उपरोक्त परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि कुछ पॉइंट्स इसमें देख लेते हैं हम पॉइंट में। ठीक है, पहला पॉइंट क्या है, इस ब्रह्मांड की रचना क्या है, ईश्वर ने की है। ठीक है, दूसरा, आध्यात्मिक जगत ही सत्य है और भौतिक जगत असत्य वह क्या है, नाशवान है। ओके, तीसरा पॉइंट है, आध्यात्मिक जगत भौतिक जगत की अपेक्षा श्रेष्ठ है और मानव इस ब्रह्मांड की सर्वश्रेष्ठ रचना है। मानव अन्य पशुओं की तुलना में क्या है, श्रेष्ठ है। मानव जीवन का अंतिम उद्देश्य आत्मानुभूति या ईश्वर की प्राप्ति है। छठा पॉइंट है, आत्मा एक आध्यात्मिक तत्व है, वह परमात्मा सर्वश्रेष्ठ आत्मा है। और सातवां और आखिरी पॉइंट है, आध्यात्मिक मूल्यों की प्राप्ति के लिए नैतिक आचरण अनिवार्य है। ठीक है, तो ये था हमारा आदर्शवाद। इसके अन्य नाम भी आप याद याद रखेंगे, ये किन शब्दों से मिलकर बना और किस प्रकार उस शब्द का विकास हुआ है, आइडियलिज्म का किस प्रकार विकास हुआ है, आइडिया और इज्म से बना है, उसमें एल शब्द जोड़ते हैं तो विचारवाद से आदर्शवाद बना है, इसे प्रत्ययवाद के नाम से भी जानते हैं। ये सभी आप ध्यान में रखेंगे, परिभाषाओं को भी आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि परिभाषाएं एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछी जाती हैं। सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जाते वक्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कर दें। Okay, thank you.